प्रिय विद्यार्थी साथियों, जय हिंद। यह वीडियो सेकंड ईयर के विद्यार्थियों के लिए है। इस वीडियो में हम VOCATIONAL COURSE व्यक्तित्व विकास के प्रेक्टिकल क्र. 4 की बात करने जा रहे हैं। आपको बताएँगे कि चौथा प्रैक्टिकल किन पॉइंट्स के आधार पर आपको तैयार करना है और इस प्रैक्टिकल का आपके व्यक्तिगत जीवन के लिए क्या महत्व है। यह करियर एडवाइस चैनल है, इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए। बहुत धन्यवाद। जैसा कि आप जानते हैं कि सेकंड ईयर में कुल मिलाकर पाँच प्रैक्टिकल आपको तैयार करना है, फाइल में लिखना है। आइए एक बार उन पाँचों प्रैक्टिकल के शीर्षक देख लेते हैं। आप देख पा रहे हैं अपने मोबाइल पर एक स्लाइड के माध्यम से। पहला प्रैक्टिकल है व्यक्ति वृत्त अध्ययन यानी केस स्टडी। दूसरा है आक्रामकता प्रबंधन, एग्रेशन मैनेजमेंट, और तीसरा है किसी सफल व्यक्ति के साक्षात्कार पर प्रतिवेदन, report on an interview with a successful person. चौथा है स्वयं के करियर को समझना, SELF CAREER PECEPTION, और पांचवा है आध्यात्मिक बुद्धि एवं व्यक्तित्व विकास पर प्रतिवेदन लेखन, report writing on intellectual quotient and PERSONALITY DEVELOPMENT. इन पाँच प्रैक्टिकल्स की आप इंग्लिश भी देख लीजिए ताकि इंग्लिश मीडियम के विद्यार्थी भी इसको ठीक से समझ सकें। इनमें से शुरू के तीन प्रैक्टिकल को हम तीन अलग-अलग वीडियोस के माध्यम से आपको समझा चुके हैं कि उनको किन बिंदुओं के आधार पर लिखना है, कैसे तैयार करना है, उन प्रैक्टिकल्स के उद्देश्य क्या हैं, उनसे आपको क्या सीखने को मिलेंगे। आपने वो वीडियोस देख लिए होंगे, अपनी प्रैक्टिकल फाइल भी तैयार कर ली होगी। यदि आप नहीं देख पाए हैं तो इसी वीडियो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दी गई है, आप उसे क्लिक कीजिए, आप उन वीडियोस तक पहुँच जाएँगे। चलिए आइए शुरू करते हैं हम चौथे प्रैक्टिकल के बारे में। चौथा प्रैक्टिकल, जैसा कि आप जान चुके हैं कि ये आपके स्वयं के करियर पर आधारित है। इस प्रैक्टिकल में आपको स्वयं के करियर को समझना है, उस करियर के बारे में लिखना है, उस करियर को कैसे आप प्राप्त करेंगे, क्या आपको उससे लाभ होगा, आप किस तरह से अपने जीवन को संवारेंगे और आपकी सफलताओं का आपके परिवारजनों पर, आपके माता-पिता, आपके समाजजन, आपकी आने वाली पीढ़ियाँ किस तरह से लाभ उठा सकेंगी, इन सब बिंदुओं पर हम बात करने जा रहे हैं। आप पॉइंट्स देखिए अपने मोबाइल की स्क्रीन पर, आप पॉइंट्स देख पा रहे हैं। कुल मिलाकर आपके समक्ष कुल आठ पॉइंट्स के माध्यम से इस प्रैक्टिकल को आपको संपन्न करना है।
आइए हम एक एक पॉइंट की बात करते हैं। सबसे पहले भूमिका बनाना है, जिसमें आपको इस बात का उल्लेख करना है कि किस तरह से एक मनुष्य के जीवन में करियर का महत्व होता है और किस तरह से एक अच्छे करियर के द्वारा वह अपने जीवन को सार्थक कर सकता है, किस तरह से एक अच्छे करियर के माध्यम से वह स्वयं की, परिवार की, समाज की और राष्ट्र की सेवा कर सकता है। इन बातों पर आधारित भूमिका आपको लिखना है। दूसरा पॉइंट अपन देखते हैं करियर का अर्थ। आखिरकार करियर का अर्थ होता क्या है, इसको आप आ, कुछ विद्वानों के नज़रिए से, कुछ परिभाषाओं के माध्यम से, कुछ आपके अपने दृष्टिकोण के आधार पर आप बताइए कि करियर का क्या मायने होता है, इसका क्या मतलब होता है। अगले पॉइंट में अपन पहुंचेंगे तो देखते हैं करियर के क्षेत्र। युवा साथियों, इस दुनिया में करियर के अनगिनत क्षेत्र हैं, असंख्य क्षेत्र हैं। आप जिस तरफ भी दृष्टि दौड़ाएंगे उस तरफ आपको करियर के लिए क्षेत्र ही क्षेत्र दिखाई देंगे। आप कुछ नया क्षेत्र भी सोच सकते हैं या अपने आसपास उपलब्ध करियर के क्षेत्रों में से किसी क्षेत्र को चुनने के लिए पहले आप उनका वर्णन कर सकते हैं। कई तरह के करियर हो सकते हैं, सामाजिक, राजनीतिक, शैक्षणिक, प्रशासनिक, आध्यात्मिक, धार्मिक। तो आप करियर के जितने भी क्षेत्र हैं उनका आप उल्लेख करिए, आप सूची बनाइए। इससे क्या लाभ होगा? इससे यह फायदा होगा कि आपके सामने एक विकल्पों का पूरा भंडार होगा। आप उसमें से चुन सकेंगे कि मेरे सामने अब इतने सारे करियर हैं, मैंने स्टडी कर ली है, मैंने उनको पॉइंट वाइज अपनी फाइल में लिख भी लिया है, अब इनमें से मुझे कोई अपने लिए भी करियर चुनना है। यदि अभी तक आपने कोई करियर नहीं चुना है तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस होंगे जिसमें आपको चयन के लिए बहुत सुविधाएं प्राप्त होंगी। इसलिए इस पॉइंट को बहुत अच्छे से बनाइए, काफ़ी विस्तार से आप इसको लिखिए। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि कला के क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में, संस्कृति के क्षेत्र में, ऐसे भी आप लिख सकते हैं। वाणिज्य के क्षेत्र में, व्यापार व्यवसाय के क्षेत्र में, अलग-अलग तरह के करियर, स्वरोजगार से संबंधित करियर, सार्वजनिक क्षेत्र से संबंधित करियर, नौकरी से संबंधित करियर, यानी बहुत सारे करियर हो सकते हैं। मैं अक्सर कहता हूँ कि जितने आ, हमारे सिर पर घने बाल होते हैं, जितने बालों की संख्या उतने ही दुनिया में करियर भी बिखरे पड़े हैं। बस आप दृष्टि दौड़ाइए, थोड़ा गंभीरता से इस पॉइंट को करिए, एक दो दिन लगाइए, अच्छे सर्च करिए, इंटरनेट की मदद लीजिए, अपने आसपास देखिए, अवलोकन करिए, ऑब्जर्वेशन करिए, लोगों से मिलिए, पूछिए और फिर उसके पश्चात जो सूची आप बनाएं उसका उल्लेख आप इस पॉइंट में विस्तार से करें। अगले पॉइंट की तरफ अपन पहुंचते हैं तो अगला पॉइंट है, अब आप पर आश्रित पॉइंट आ रहा है कि स्वयं का करियर संबंधी लक्ष्य।
आप किस लक्ष्य पर आधारित करियर बनाना चाहते हैं, इसमें आपको इस बात का उल्लेख करना है। याद करिए, फर्स्ट ईयर में भी आपने ये सब एक्सरसाइज की थी और आपने अपने लिए एक लक्ष्य सुनिश्चित भी किया था। यदि अभी भी आप उसी लक्ष्य पर अडिग हैं तो उसी लक्ष्य के बारे में लिखिए, और यदि परिस्थितियों की वजह से या समझ बढ़ने की वजह से आपने अपने लक्ष्य में परिवर्तन किया है तो आप अपने नए लक्ष्य के बारे में लिखिए कि आपके करियर से संबंधित लक्ष्य क्या है। अगला पॉइंट देखिए कि स्वयं के करियर के लक्ष्य के चयन के कारण आपने जो करियर के लिए लक्ष्य बनाए हैं, आखिर वही लक्ष्य आपने क्यों चुना है, आप उस दिशा में ही अपने करियर को क्यों ले जाना चाहते हैं, उन कारणों का आप उल्लेख कीजिए। साथियों, दुनिया में ऐसा कोई भी कार्य नहीं होता जिसका कोई न कोई कारण न हो, और यदि हम बिना कारण के केवल किसी की देखा देखी या औपचारिकता में प्रैक्टिकल की फाइल को पूरा करने के लिए लिखेंगे तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के जो महत्वपूर्ण उद्देश्य हैं उनको हम पूरा नहीं कर सकेंगे। आप इसके लिए चाहें तो व्यक्तित्व विकास पढ़ाने वाले आपके अपने कॉलेज के जो प्रोफेसर साहब हैं, प्रोफेसर मैडम हैं, उनसे संपर्क कर सकते हैं। हो सकता है कि आपके कॉलेज में इसके संबंध में सेशंस भी हुए हों, कक्षाएँ भी नियमित रूप से चली रही होंगी, उन कक्षाओं में डिस्कशन भी किया गया होगा। यदि आप नहीं पूछ पाए हों उस समय तो अब जाकर उनसे समय लेकर निवेदन करके आप अपने करियर के लक्ष्य के बारे में, उसको चुनने के कारण के बारे में उनसे बहुत सार्थक संवाद कर सकते हैं और उसका उल्लेख कर सकते हैं। साथियों, जो भी व्यक्ति फॉर्मेलिटी में पढ़ाई को टालता है ना, पढ़ाई उसको फलीभूत नहीं होती और जीवन में उस मुकाम पर नहीं पहुंच पाता जिस मुकाम पर जाने की उसकी चाह है, उसका सपना है, उसकी कल्पना है। जो अपेक्षा उसके माँ-बाप उससे करते हैं वो कभी पूरा नहीं होगा। बहुधा हमने देखा है कि विद्यार्थी आपस में प्रैक्टिकल फाइल में से फोटो खींचकर उसको किसी तरह से लिखकर फाइल को भरकर और फाइल जमा करने की जल्दबाजी में रहते हैं। आप अपने पैर पर खुद कुल्हाड़ी मार रहे हैं। ध्यान रखिए, आपकी ज़िंदगी आपके लिए और आपके अपनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और इस ज़िंदगी को बहुत सफल और शानदार बनाने का सिर्फ एक ही तरीका है और उस तरीके को कहते हैं मेहनत। चलिए अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। अगला पॉइंट है कि करियर के लिए चुने गए लक्ष्य की प्राप्ति की प्रक्रिया। आपने जो लक्ष्य चुना है उसको कैसे प्राप्त किया जाएगा। कल्पना कीजिए कि आपने चयन किया कि आप यूपीएससी के माध्यम से अपना करियर बनाना चाहते हैं, आईएएस ऑफिसर बनना चाहते हैं, आईपीएस ऑफिसर बनना चाहते हैं, तो उसकी कोई एक प्रक्रिया होगी ना। परीक्षा होती होगी, प्रारंभिक परीक्षा होती है, मुख्य परीक्षा होती है, इंटरव्यू होता है। इस तरह से कोई सा भी लक्ष्य आपने तय किया हो, अपने करियर के लिए, उसको प्राप्त करने की, उसको पूरा करने की कोई ना कोई प्रक्रिया तो अवश्य ही रहती है। उदाहरण के तौर पर यदि मान लीजिए आप एक राजनीतिज्ञ के तौर पर विधायक महोदय बनना चाहते हैं, मंत्री महोदय बनना चाहते हैं, उसकी भी एक प्रक्रिया है कि आपको चुनाव के लिए सामने जाना पड़ेगा, चुनाव लड़ना पड़ेगा, तो चुनाव के लिए आपको टिकट कैसे मिले, यानी तमाम तरह की बातें आपको जाननी पड़ेंगी, तभी जाकर आप अपना एक राजनीतिज्ञ बनने का लक्ष्य प्राप्त कर सकेंगे। पत्रकार बनना हो, अभिनेता बनना हो, सबकी एक प्रक्रिया होती है। तो इस पॉइंट को भी आप बहुत गंभीरता से लिखें ताकि आप प्रक्रिया से अवगत हो सकें। अगले पॉइंट की तरफ अपन चलते हैं। करियर के लक्ष्य की प्राप्ति के लिए कार्यनीति। आपकी रणनीति क्या होगी, आपकी कार्यनीति क्या होगी, आप कैसे कैसे कार्य करेंगे ताकि आप सफलता के सोपान पर पहुंच सकें और आपको अपना लक्ष्य प्राप्त हो सके। जैसे मान लीजिए प्रतियोगी परीक्षा हो तो आप उसमें कार्यनीति बनाएंगे कि सिलेबस जुटाऊंगा, पुस्तकें जुटाऊंगा, नोट्स बनाऊंगा, किसी कोचिंग क्लास को अटेंड करूंगा, ऑनलाइन ऑफलाइन टेस्ट में सम्मिलित होऊंगा, परीक्षा दूंगा, परीक्षा देकर अनुभव प्राप्त करूंगा और सफल होऊंगा। इस तरह से कोई ना कोई कार्यनीति आपको अपने द्वारा चुने गए लक्ष्य के लिए बनाने होगी। अंत में निष्कर्ष लिखेंगे कि इस प्रैक्टिकल को तैयार करने से आपको क्या-क्या सीखने को मिला और कैसे यह प्रैक्टिकल आपके जीवन के लक्ष्य को प्राप्त करने में आपकी मदद करेगा। इस तरह से निष्कर्ष निकालते हुए आप इस प्रैक्टिकल को संपन्न करेंगे। आशा है इन बिंदुओं के आधार पर आपको प्रैक्टिकल तैयार करने में अब सुविधा होगी, कोई कठिनाई नहीं होगी। इसके बावजूद आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई जिज्ञासा हो, आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। हाँ, पुनः यही अपेक्षा कि कमेंट करते समय अपना नाम, अपने कॉलेज का नाम अवश्य ही लिखिए। अब बचा है एक प्रैक्टिकल, उसके लिए अगले वीडियो की प्रतीक्षा कीजिए। मुझे मध्य प्रदेश के हर कॉलेज के युवाओं तक पहुंचाने का अवसर देने के लिए करियर एडवाइस चैनल, उसकी संचालिका प्रीति गुलवानिया जी, परिश्रमी टीम के प्रति बहुत बहुत आभार। आपको शुभकामनाएं। बहुत आगे बढ़िए। नमस्कार।